और पेंशन निधी विनियामा को और विकास प्राधिकरन नई की तत्वाधान में राजस्तरिय वैंकर समिती ने अटल पेंशन योजना आउट्रीच कारिकरम का हैजन किया इस कारिकरम में संस्तागत वित्य मध्यप्रदेश शासन मुख्य महाप्रवंदक, PFRDA, SLBC, सैयोजक और Zonal Head Central Bank of India मुख्य महाप्रवंदक समेत बैंक मित्रादी मौचूद रहे इस अउसर पर तरसेन सिंग जीरा, SLBC, सैयोजक ने अपने उद्वोदन में कहा कि देश में बूढ़ी होती आबादी का प्रतिशत बढ़ता जा रहा है जहां 2001 में ये आकड़ा 7.5 प्रतिशत था जो अब 9 प्रतिशत हो गया है जिससे 2050 तक बढ़कर 19 प्रतिशत होने का अनुमाल लगाया जा रहा है अटल पेंशन ये उजना वृद दवस्ता में संचीवनी की तरह कारे करेगी इस ये उजना से जादा से जादा लोगों को जुड़ना चाहिए मध्रदेश में अब तक 22.81 लाख लोग इसी उजना से जुड़ चुके हैं इन में से 5.81 लाख लोग 2021-22 में जुड़े हैं इस दुरान कारिकरम में मौझूद अधिकारियों ने अटली उजना के बारे में जानकारियां दे करते हैं दिखें 25 में हमारे जो मानिया पंदा राणमन तली जी द्वारा सुरक्षा सोचल स्कुर्टी स्कीम तीन सोचल स्केर्टी स्कीम शुरुआत की गई थी प्येम जेजवेई, प्येम एस भीवेई एड़ अटल पैनेशरी योई ना तो पीम जेजवेई तो पीम एस उनका तो 50 परसा खूब हुआ और उनका इन्रोल्मेट खूब हुआ लेकिन APY का कहीं ना कहीं हमने देखा कि जनसुदार में अवेरनेस कम है तूसी के चलते उनका नंबर बढ़ाने के लिए यह जो आज का जो वेरनेस प्रोग्राम किया गया है तूसके चलते कि सो दैट जो ह अबलेक अट लार्ज है उनको इस जो योईना है उसके लाब समझा सके और जो ज्यादा ज्यादा लोग इस APY योईना के साथ जुड़ सके आज का जो हमारा कारिकरम है वो SLBC मद्यप्रदेश द्वारा आयोजित है APY आउट्रीश प्रोग्राम इस कारिकरम का जो बैग्रा होना चाहिए eligible population के बीच में और उसी को देखते हुए PFRDA ने 40 locations को identify किया है और वो 20 SLBC locations पे और 20 रिजनल रूरल बैंक की location पर हम इस तरह के APY आउट्रीश प्रोग्राम आयोजित कर रहे हैं और इस क्रब में यह 17th program है जो हम APY आउट्रीश प्रोग्राम आयोजित कर रहे है झाल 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